Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन करने वाले हैं। ये दो Exponents हमारे पास हैं, टू टू द पावर हंड्रेड और थ्री टू द पावर सेवेंटी फाइव। हमें बताना है कि दोनों में से बड़ा कौन सा है, which one is greater. Basic concept बहुत अच्छे से क्लियर होगा, बड़े ध्यान से देखिएगा। जैसे ये टू पावर हंड्रेड है, हम इसे क्या करते हैं, इसे आप लिख दीजिए टू टू द पावर, अब हंड्रेड को हम करने वाले हैं फोर मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव। बहुत ध्यान से देखिएगा, फोर मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव लिखने वाले हैं। और ये हमारे पास फर्दर क्या बनेगा, हम इसको two to the power four power twenty five भी लिख सकते हैं। ऐसा ही होता है ना, ट्वेंटी फाइव फोर से मल्टीप्लाई होके हंड्रेड बनता है। चलिए अब आप टू टू द पावर फोर को क्या लिख सकते हैं, two multiply two is four, four multiply two is eight, eight multiply two is sixteen. तो ये बनेगा sixteen to the power twenty five. That means मैं टू टू द पावर हंड्रेड को सिक्सटीन पावर ट्वेंटी फाइव लिख सकता हूं। और अगर मैं बात करूं थ्री पावर सेवेंटी फाइव की, ये देखिए three to the power seventy five की, तो थ्री पावर सेवेंटी फाइव को हम क्या लिख सकते हैं, ध्यान से देखिएगा, हम इसको थ्री टू द पावर, अब देखो सेवेंटी फाइव, जैसे मैंने इसको हंड्रेड को फोर मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव किया था, सेवेंटी फाइव को क्या लिख सकते हैं, थ्री मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव लिख सकते हैं, राइट, बिल्कुल सेम स्टेप्स। और ये क्या बनेगा, थ्री पावर थ्री और बाद में ऊपर ट्वेंटी फाइव। अब थ्री टू द पावर थ्री ये क्या होता है, ट्वेंटी सेवन, तो ये तो बन गया जी ट्वेंटी सेवन पावर ट्वेंटी फाइव। अब दोनों को कंपेयर करिए, ये जो टू टू द पावर हंड्रेड है वो तो बना sixteen power twenty five, three power seventy five क्या बना, ट्वेंटी सेवन पावर ट्वेंटी फाइव। अब आप देख लीजिए सिक्सटीन की पावर ट्वेंटी फाइव बड़ी होगी या ट्वेंटी सेवन की पावर ट्वेंटी फाइव, क्योंकि देखो ऊपर Exponent तो सेम है, ये भी ट्वेंटी फाइव है, ये भी ट्वेंटी फाइव है, तो फिर ट्वेंटी सेवन वाला ही बड़ा होगा ना। अब ट्वेंटी सेवन वाला कौन सा है, three power seventy five. That means ऊपर पूछा ना which one is greater, three to the power seven five is greater. ये हमारे पास बड़ी वैल्यू है और इसको लिखने का तरीका आप कैसे लिखेंगे, ऐसे लिख सकते हैं, three to the power seventy five is greater than two to the power hundred. देखिए हमने इसमें कोई शॉर्टकट यूज नहीं किया, बिल्कुल basic methods, basic rules use करके एक्सप्लेन किया। और बच्चों को बेसिक कंसेप्ट्स क्लियर होने बहुत ज़रूरी हैं। ट्रिक्स भी आनी चाहिए लेकिन वो तो सीखी जा सकती है, लेकिन बेस जो है बच्चों का बचपन में स्ट्रॉन्ग करना बहुत ज़रूरी है। तो आई होप ये कंसेप्ट आपको समझ आया होगा, और अगर ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए। Thank you so much.